Hello students and Jai Hind. I welcome you all to Magnet Brains. I hope आप सब लोग बहुत खैरियत से हैं, अपना बहुत ध्यान रख रहे हैं और सिंसियरली आप लोग अपने एग्जामिनेशन वगैरह की प्रिपरेशन में लगे हुए हैं। तो जैसा कि आप लोग जानते हैं, Magnet Brains एक ऐसा प्लेटफॉर्म है जहाँ पे क्लास वन से लेके क्लास ट्वेल्व तक सारा का सारा एजुकेशन आपको exclusively free of cost provide कराया जाता है। मतलब ये कि यहाँ पर आपको कभी ऐसा नहीं होता कि किसी सब्जेक्ट के एक या दो चैप्टर्स आपको फ्री ऑफ कॉस्ट पढ़ने के लिए मिले और उसके बाद आपसे कहा जाए कि भाई बचे हुए सिलेबस को एक्सेस करने के लिए आपको किसी तरीके का कोई पेड सब्सक्रिप्शन लेना पड़ेगा या फिर किसी तरीके की कोई फ़ीस देना पड़ेगी। ऐसा Magnet Brains में नहीं होता। Magnet Brains प्रतिबद्ध है आप लोगों तक सारा का सारा educational content, quality content free of cost लेकर आने के लिए, आपको फ्री ऑफ कॉस्ट प्रोवाइड कराने के लिए, ताकि आप लोग उससे ना सिर्फ अपने एग्जामिनेशन की तैयारी अच्छे से कर सकें बट आप लोग अपने लाइफ में, अपने करियर्स में अच्छा कर सकें और अच्छे अच्छे पदों पर पहुँचें, देश की तरक्की और उन्नति में अपना योगदान दें, कंट्रीब्यूशन दें। इसी ध्येय, इसी ऑब्जेक्टिव के साथ में Magnet Brains आगे बढ़ रहा है। तो इसी बात पर हम लोग अपना आज का जो सत्र है वो शुरू करते हैं। हम लोग पढ़ रहे थे हिस्ट्री क्लास ट्वेल्थ, उसकी हमारी जो दूसरी किताब है और उसका जो हमारा थीम नंबर एट है जिसका नाम है peasants, zamindars and the state, इसके बारे में हम लोग बातचीत कर रहे थे। लास्ट लेक्चर में हम लोगों ने ये देखा था कि किस तरीके से बड़ी मात्रा में सिल्वर की जो है इनफ्लो इंडिया में हो रही थी, कितनी बड़ी मात्रा में चांदी जो है वो हिंदुस्तान में आ रहा था, व्यापार वगैरह जो इस लेवल पर हो रहा था उसके कारण इंडिया में कितने बड़े लेवल पर चांदी अंदर आ रही थी और उसका फिर हमारी इकोनॉमी पे क्या असर पड़ रहा पड़ रहा था, कितनी बड़ी मात्रा में सिल्वर के कॉइन्स वगैरह जो है मिंट हो रहे थे और सर्कुलेशन में थे। सारी बातें हम लोगों ने देखकर ख़त्म कर ली थी। आज उसी के आगे हम लोग अपनी बातचीत को बढ़ाते हैं और इसी चैप्टर का जो अगला एस्पेक्ट है या अगला जो टॉपिक है जिसका नाम है Ain-I Akbari ऑफ अबुल फजल अलामी, इसके बारे में हम लोग बातचीत करना शुरू करेंगे। हम देखेंगे Ain-I Akbari क्या चीज़ है, इसमें हमको क्या देखने को मिलता है, क्यों ये किताब रेलेवेंट है, इंपॉर्टेंट है, किसने लिखी थी, इन सारी बातों के बारे में हम लोगों ने बातचीत करनी है। सो इंटरेस्टिंग चैप्टर रहने वाला है और कॉम्पिटिटिव एग्जामिनेशन के पॉइंट ऑफ व्यू से भी जो बच्चे लेक्चर्स देखते हैं उनके लिए ये सेशन जो है खास तौर पर काम का रहेगा, क्योंकि Ain-I Akbari में से काफ़ी सवाल जो हैं आपके अलग अलग एग्जामिनेशंस में पूछे जाते हैं, पूछे जाते रहेंगे, तो इसलिए इंपॉर्टेंट सेशन रहेगा, इंटरेस्टिंग सेशन रहेगा और फ्रूटफुल सेशन रहने वाला है। So now without any further ado here we begin and the topic is going to be the Ain-I Akbari of Abul Fazl Allami. तो Ain-I Akbari और इसमें जो भी बातें वगैरह लिखी गई हैं उस सबको पढ़ने के पहले अपने को इस बात का ध्यान रखना है कि Ain-I Akbari किताब ऐसी किताब नहीं है कि जिसको इंडिविजुअली एक कहीं बैठकर किसी ने लिखा हो। हुआ यह था, अकबर ने एक बड़ा हिस्टोरिकल प्रोजेक्ट चालू किया था और उसके और वो प्रोजेक्ट वगैरह जो है उसकी जिम्मेदारी दी गई थी अबुल फजल को। तो अबुल फजल ने वो जो पूरा का पूरा हिस्टोरिकल प्रोजेक्ट था जिसमें उसको काफ़ी सारी चीज़ों का क्लासिफिकेशन करना था, क्या था अभी आगे बात करेंगे, उस पर्टिकुलर प्रोजेक्ट में एक का एक हिस्सा जो है Ain-I Akbari के रूप में निकल कर आया था।
Ain-I Akbari ये, ये जो पूरा का पूरा प्रोजेक्ट है या फिर ये जो पूरे के पूरे आपके जो किताबें वगैरह लिखी गई जिसमें अकबर की ऑटोबायोग्राफी और उसके एडमिनिस्ट्रेशन, शासन प्रशासन के बारे में बातचीत करनी थी, ये सब कुछ तैयार हुआ था 1598 में, यानी कि जब अकबर को रूल करते हुए 42 ईयर्स हो चुके थे। इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा। अकबर के रूलिंग के बयालीसवें साल में ये कि जो बड़ा एडमिनिस्ट्रेटिव प्रोजेक्ट था जिसके तहत अकबर की ऑटोबायोग्राफी, उसका शासन प्रशासन, जिंदगी और उसका पूरा जो अंपायर था और उसकी जो पूरी जीवन गाथा की रामकथा लिखी गई थी, जिसकी जिम्मेदारी अबुल फजल को दी गई है, ये बयालीसवें साल में उसकी जिंदगी के उसके उसका जो रूल था उसके बयालीसवें साल में खत्म हुआ था। ठीक है जी। और इस पूरे के पूरे प्रोजेक्ट का एक छोटा सा पार्ट या फिर एक हिस्सा जो है Ain-I Akbari है। अब Ain-I Akbari जो है, इस ये जो पूरा का पूरा आपका हिस्ट्री राइटिंग का जो एक प्रोजेक्ट है उसका हिस्सा रहा, जिसको शुरू किसने किया, जिसको शुरू किया अकबर ने और जिसकी जिम्मेदारी किसको दी गई, अबुल फजल को दी गई। इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा। Ain-I Akbari क्या है, एक बड़ा प्रोजेक्ट अकबर ने शुरू किया था हिस्टोरिकल राइटिंग का, जिसमें उसकी आत्मकथा, उसके शासन प्रशासन, एडमिनिस्ट्रेशन, लाइफ जर्नी, उसके आ, परिवार, इन सारी चीजों के बारे में बातचीत करनी थी। लिखने की जिम्मेदारी किसे दी गई, लिखने की जिम्मेदारी जिम्मेदारी दी गई अबुल फजल को। उसने पूरा का पूरा प्रोजेक्ट कब बना के खत्म किया, उसने प्रोजेक्ट खत्म किया 1598 में, जब अकबर का शासन को अकबर को शासन करते हुए बयालीस इकतालीस साल हो गए थे, बयालीसवां साल चल रहा था, फोर्टी सेकेंड ईयर में। और उस सारे के सारे प्रोजेक्ट का एक हिस्सा क्या था, Ain-I Akbari. तो Ain-I Akbari अपने आप में एक इंडिविजुअल किताब नहीं थी, काफी सारी किताबों की सीरीज का एक हिस्सा थी। This history, also known as Akbarnama, comprised three books. The first two provided a historical narrative. तो तीन किताबें बेसिकली लिखकर तैयार की गई थी और ये तीनों किताबों को कंबाइंड तौर पर क्या बोला गया था, इन तीनों किताबों को कंबाइंड तौर पर बोला गया था अकबरनामा। इसमें से जो पहली दो किताबें हैं उसमें आपको पूरा हिस्टोरिकल नैरेटिव मिलता है कि अकबर कौन था, कहां से आया, परिवार वाले क्या थे, कैसे उसने अपना राज शासन बनाया, कैसे आगे बढ़ा, कौन कौन सी जंगें जीती, सारी चीजें। तीसरी किताब जिसको Ain-I Akbari बोला गया है, ये इसमें आपको यह बताया गया है कि इंपीरियल रेगुलेशंस कैसे चलते थे, किस तरह से नियम कायदे बनाए गए थे, किस तरीके से सारा आपका शासन प्रशासन चलता था, और सारी चीजों का आ, के बारे में जो है आपको डिटेल में बताया गया है। तो the Ain-i Akbari the third book was organised as a compendium of imperial regulation and a gazetteer of the empire, यानी कि जो बड़े बड़े आपके अंपायर काम किए गए, जो आपके पाथ ब्रेकिंग डिसीजन अकबर ने लिए, उन सारी चीजों का भी डिस्क्रिप्शन आपको देखने को मिलेगा, वो उन सब का भी गजेटर के तौर पर काम करेगा। दूसरी चीज ये कि आपने कौन कौन से नियम कायदे बनाए, रेगुलर आपका क्या रूल्स एंड रेगुलेशन थे, शासन प्रशासन कैसे चलता था, उसके बारे में भी आपको जिक्र या डिस्क्रिप्शन जो है इसमें देखने को मिलेगा। The Ain gives detailed accounts of the uh, accounts of organization of the court, administration and army, the sources of revenue and the physical layout of the province of Akbar's empire and the literary, cultural and religious traditions of the people. तो Ain-I Akbari में आपको क्या-क्या चीजें देखने को मिलती हैं, डिटेल में आपको जिक्र देखने को मिलता है कि अकबर का कोर्ट कैसे ऑर्गेनाइज था, उसमें कौन-कौन था, किसकी क्या रैंक थी, क्लासिफिकेशन किस तरह से होता था, सारी चीजें। इसको हम लोगों ने और ज्यादा डिटेल में आपका जो किंग्स एंड क्रॉनिकल्स का चैप्टर है उसमें पढ़ा हुआ है। एडमिनिस्ट्रेशन एंड द आर्मी, उसका प्रशासन कैसे चलता था और उसकी आर्मी या उसकी जो फौज है उसका किस किस तरह से ऑर्गेनाइजेशन किया गया था, इसके बारे में डिटेल में आपको रिकॉर्ड देखने के लिए मिलते हैं।
The sources of revenue and the physical layout of the province. अब आपके पास में खाने कमाने के कौन कौन से जरिए हैं, रेवेन्यू या राजस्व के आपके पास में कौन कौन से सोर्सेज हैं, तो उसके बारे में जिक्र आपको देखने को मिलता है। और फिजिकल लेआउट जो था प्रोविंस का, कि कितना बड़ा आपका अंपायर है, कहां से कहां तक फैला हुआ है, वो सारी चीजों के बारे में आपको जानकारी मिलती है। इसके अलावा literary, cultural and religious traditions of the people, लोगों में जो लिटरेरी ट्रेडिशंस थे, कौन कौन से बड़े बड़े यहाँ पे आपके एपिक्स लिखे गए हैं, कौन कौन सी इंपॉर्टेंट किताबें हैं, क्या रिलीजियस टेक्स्ट हैं, ये सारी चीजें, भारत के लोगों का कल्चर किस तरीके से है जिसके ऊपर अकबर रूल कर रहा है, एंड लास्टली इनके धार्मिक ट्रेडिशंस कैसे हैं, इस बात यहाँ के रहने वाले लोगों का, इस सारी चीजों के बारे में पता आपको Ain-I Akbari से चलता है। ये इसका बहुत डिटेल्ड अकाउंट जो है आपको अकबर के टाइम पीरियड में देती है। चलें आगे बढ़ते हैं। Along with a description of various departments of Akbar's government and elaborate description of various provinces, that is subas of the empire, the Ain give us integrate quantitative information of these provinces. Important बात है कि आपको Ain-I Akbari में क्या-क्या देखने को मिल रहा है, ये तो आपको पति, पता चल ही रहा है कि अकबर की जो गवर्नमेंट है उसमें कौन-कौन से डिपार्टमेंट्स हैं, इसके बारे में तो आपको जिक्र देखने को मिलेगा ही मिलेगा, इसमें कोई डाउट की बात नहीं है। और साथ ही साथ आपको जो अलग-अलग आपके प्रोविंसेस वगैरह हैं, जो अलग-अलग सूबे हैं आपके अंपायर के, उसमें भी आपका शासन प्रशासन कैसे चल रहा है उसका एलाबोरेट डिस्क्रिप्शन देखने को मिलेगा। मगर इसके अलावा इन प्रोविंसेस की अपनी खुद की क्या यूनिक बातें हैं, यहाँ पे क्या ट्रेड होता है, क्या यहाँ पे मेजर रिलीजन है, कौन-कौन सी इंपॉर्टेंट साइट्स हैं, शासन कैसे चलाया जाता है, अलग से ऐसी कौन सी चीज यहाँ पर होती है जो अंपायर के किसी दूसरे हिस्से में नहीं होती, चाहे एडमिनिस्ट्रेशन के पॉइंट ऑफ व्यू से हो या कल्चरल पॉइंट ऑफ व्यू से या किसी और बात, ये सारी चीजों के बारे में आपको क्वांटिटेटिव इंफॉर्मेशन जो है यहाँ पर इन सारी प्रोविंसेस की ये भी देखने को मिलती है। जैसे कि हम लोग इसका एक एग्जाम्पल ले सकते हैं, दुर्गा पूजा एक खास राज्य में मनाई जाती है तो वहां पर उसके लिए बाकायदा स्पेशल अरेंजमेंट वगैरह होते हैं। अब उस लेवल पर दुर्गा पूजा दूसरी जगहों पे अगर सेलिब्रेट नहीं हो रही है तो वहां पर उतना स्पेशल अरेंजमेंट नहीं होंगे। तो जैसे किसी प्रोविंस में कोई कल्चरल काम बहुत ज्यादा बड़े लेवल पर होता है बाकी जगहों की अपेक्षा, तो वहां पर स्टेट उस चीज के लिए अलग से कुछ ना कुछ व्यवस्थाएं करता है, कुछ अलग से जो है आपको कंसेशन देता है। तो इस तरीके की जो आपकी इंटीग्रेट आपका क्वांटिटेटिव इंफॉर्मेशन थी प्रोविंसेस वगैरह से रिलेटेड, चाहे वो प्रशासन से हो, चाहे वो कल्चर से हो, चाहे वो रिलीजन से हो, उसके बारे में भी आपको Ain-I Akbari में बहुत डिटेल में डिस्क्रिप्शन वगैरह देखने के लिए मिलता है। Collecting and compiling this information system, systematically was an important imperial exercise. अब ये सारी की सारी इंफॉर्मेशन जो Ain-I Akbari में रखी गई है, ऐसा नहीं है कि सामने वाले ने अपने मन मर्जी से लिख दी, पहले वो अलग अलग जगहों पे जाके घूमा, उसने इन सारी जगह जगहों पे जाके सारी इंफॉर्मेशन को इकट्ठा किया, क्रॉस चेक किया, क्रॉस वेरीफाई किया और उसके बाद अल्टीमेटली सारी इंफॉर्मेशन वगैरह को जो है आपने Ain-I Akbari का हिस्सा बनाया। तो ये सारी की सारी इंफॉर्मेशन को कलेक्ट करना, इसको कंपाइल करना, सिस्टमेटिकली जो है इसको जमाना, ये एक बहुत इंपॉर्टेंट इंपीरियल एक्सरसाइज थी। बहुत इसमें वक्त लगा, बहुत इसमें समय लगा और बहुत डेलिकेटेडली इसको किया गया है, बहुत आपका ध्यान देकर इस चीज को किया गया। It informed the emperor about varied and diverse customs and practices prevailing across his extensive territories. तो इससे आपका ना सिर्फ पढ़ने वाले को पता चलता है कि भैया क्या क्या चीजें अकबर के अंपायर में चल रही थी, मगर क्योंकि इंफॉर्मेशन वगैरह कलेक्ट करके टाइम टू टाइम अकबर के पास में आती रही, तो इससे एम्परर को भी जो है समझ में आया था कि काफी हद तक आपका जो अंपायर है इतना बड़ा है, इतना जो इसमें डाइवर्सिटीज हैं, अलग अलग जगहों पर क्या कस्टम्स हैं, क्या ट्रेडिशंस हैं, वो सब कुछ समझने में एम्परर को भी जो है एक मदद मिली थी। चलें आगे बढ़ते हैं।
The Ain is therefore a mine of information for us about the Mughal Empire during Akbar's reign. तो इसमें कोई कोई दो राय की बात ही नहीं है कि क्योंकि Ain-I Akbari में इतनी सारी इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट बातें हैं तो ये अपने आप में खान है इंफॉर्मेशन की, जिससे हमको बहुत सारी चीजें जो है पता चलती हैं मुगल एम्पायर के टाइम पीरियड में, स्पेसिफिकली जो अकबर का रायन था उसके बारे में। It is important however to keep in mind that this is a view of the regions from the centre, a view of society from its apex. हालांकि एक बात ध्यान रखने वाली है, इसमें लिखी किसने है ये, अकबर के एक आपके प्राइम मिनिस्टर ने या अकबर का जो एक कोर्टियर था उसने इसको जो है लिखकर तैयार किया पहली बार, ठीक है जी। और ये सारी की सारी इंफॉर्मेशन वगैरह एक जगह इकट्ठी की गई है और वहां से फिर जो है यानी कि आपका सेंटर से जहां से आपका शासन चलाया जा रहा है वहां से सोसाइटी को फिर एक पर्टिकुलर नजर से, एक चश्मे से देखा जा रहा है, टॉप से बैठकर, जो आपका जहां से शासन चला रहा है वहां से बैठकर सारी चीजों को देखा गया है और उसके बाद उसके बारे में अपना पर्सपेक्टिव या फिर अपना व्यू लिखा गया। तो हो सकता है इसमें भी उन्नीस बीस हो कई सारी इंफॉर्मेशन वगैरह जिस तरह से बताई जा रही है उस तरह से ना भी हो, कई सारी चीजों में हो सकता है कमी भी हो, खोट भी हो, बहुत सी चीजों को ओवरलुक भी कर दिया गया हो। In spite of all this things, इस पर्टिकुलर किताब से आपको अकबर का जो पूरा का पूरा शासन है, प्रशासन है, इसके बारे में बहुत डिटेल में इंफॉर्मेशन वगैरह पता चलती है, बहुत इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन पता चलती है। और इससे हम लोगों को मुगल अंपायर और उस वक्त उससे उस, उस वक्त का जो टाइम पीरियड था, और फिर घूम फिर के वही बात की peasant zamindar and the state जो हम लोग सत्रहवीं आठवीं सोलहवीं सत्रहवीं अठारहवीं शताब्दी में जो ढूंढ रहे हैं सारी इंफॉर्मेशन वगैरह, उसके लिए ये पर्टिकुलर किताब एक बहुत इंपॉर्टेंट सोर्स हो जाती है या बन जाती है। चलें आगे बढ़ते हैं। अब हम लोग बातचीत करेंगे Ain-I Akbari के वेरियस वेरियस जो पार्ट्स वगैरह हैं उसके बारे में, या फिर Ain-I Akbari के साथ में और जो आपकी दूसरी किताबें वगैरह लिखी गई थी जिससे हमको काफ़ी कुछ पता चलता है उसके बारे में। तो Ain-I Akbari अगर हम लोग एक किताब के तौर पर उठाकर देख लें तो उस किताब के भी अपने फिर कई सारे पार्ट्स हैं। मैं ये नहीं बोल रहा हूँ कि उसके अलग अलग वर्जन्स हैं कि आपको Ain-I Akbari वर्जन वन या वर्जन टू मिल रहा हो, उसी में आपको अलग अलग सब पार्ट्स वगैरह जो हैं वो देखने के लिए मिलते हैं, जैसे अलग अलग चैप्टर्स होते हैं उसी तरीके से। तो Ain-I Akbari जो है बेसिकली पांच किताबों से या पांच पार्ट से मिलकर बनी है, जिसके लिए शब्द जो इस्तेमाल किया गया है वो है दफ्तार्स। तो Ain-I Akbari बेसिकली फाइव बुक्स का कॉम्बिनेशन है या पांच दफ्तारों का कॉम्बिनेशन है। और इन और हर एक जो आपका दफ्तार है, हर एक जो आपका पार्ट है, उसमें कुछ ना कुछ आपको अलग तरीके की इन्फॉर्मेशन वगैरह दी गई है। जैसे पहली तीन किताबें जो हैं Ain-I Akbari की, या फिर पहले तीन दफ्तार जो हैं Ain-I Akbari में, उसमें आपको एडमिनिस्ट्रेशन के बारे में बहुत डिटेल में डिस्क्रिप्शन देखने को मिलता है कि मुगल एडमिनिस्ट्रेशन आखिरकार अगर चलता था तो कैसे चलता था, क्या वो तरीके थे जिसकी मदद से मुगल एडमिनिस्ट्रेशन या फिर पूरा का पूरा मुगल प्रशासन चलाया जाता था। इसमें जो पहली किताब है इसका नाम है मंजिल आबादी। इंपॉर्टेंट है, ये एग्जाम में पूछा जाएगा कि Ain-I Akbari के जो दफ्तार से उनके आपको नाम बताने हैं, कम से कम आपको दो से तीन नाम जो है मेंशन करने हैं ताकि इससे आपका जो है एक आंसर ज़्यादा इफेक्टिव लगे। अगर आप किताबों के नाम नहीं लिखेंगे तो फिर उससे आपके मार्क्स वगैरह पर असर पड़ेगा, इसलिए इंपॉर्टेंट है, इसको अपने को याद करना है। तो जो Ain-I Akbari की पांच दफ्तार हैं उसमें से जो पहली दफ्तार या फिर जो पहली किताब है उसका नाम है मंजिल आबादी। मंजिल आबादी जो है ये बेसिकली इंपीरियल हाउस होल्ड और उसके मेंटेनेंस वगैरह से कंसर्न है, यानी कि आपका जो इंपीरियल हाउस होल्ड है, मतलब आपका मुगल खान जो आपका शाही राज परिवार है और उसके साथ में जो आपके बड़े बड़े लोग वगैरह हैं जो राज परिवार से रिलेटेड हैं, वो लोग किस तरीके से आपका पूरा का पूरा राज परिवार, बादशाह का घर, हरम, ये सारी चीज़ों को मेंटेन करते हैं, किस तरह से उनका प्रोटेक्शन किया जाता है और बाकी सारी चीज़ें इस सबसे रिलेटेड जो भी इंफॉर्मेशन है आपको मंजिल आबादी में देखने के लिए मिलती है। पहली किताब बादशाह के पर्सनल आपके इंपीरियल इंपीरियल हाउस होल्ड वगैरह के मेंटेनेंस से रिलेटेड है। जो दूसरी किताब है उसका नाम है सिपाह आबादी। याद रखिएगा, मंजिल आबादी पहली किताब है, दूसरी का नाम क्या है? सिपाह आबादी। सिपाह आबादी क्या कर रही है? ये आपका मिलिट्री और सिविल एडमिनिस्ट्रेशन जो है उसके बारे में बातचीत करती है and the establish and the establishment of servants की आप किस किस को जो है आप सर्विस में रखते हो, कैसे रखते हो, कैसे उसकी रैंकिंग वगैरह बढ़ती है, इन सारी चीज़ों के बारे में जो है इसमें बात की गई है। किसमें? आपकी सिपाह आबादी में, मिलिट्री और सिविल एडमिनिस्ट्रेशन को कवर करते हुए। इस किताब की एक खास बात और है कि इसमें आपको मिलिट्री और सिविल एडमिनिस्ट्रेशन में जो आपके बड़े बड़े नोबल्स थे अकबर के टाइम पीरियड के, उनके बारे में भी जिक्र देखने को मिलता है और उनकी छोटी छोटी शॉर्ट बायोग्राफीज भी आपको देखने के लिए मिलती हैं। ये इंपॉर्टेंट बात है कि ये जो किताब है इसमें कुछ नोटिस वगैरह और कुछ शॉर्ट बायोग्राफिकल स्केचेज वगैरह जो हैं आपके कुछ इंपीरियल ऑफिसर्स या फिर नोबल्स या फिर मनसबदार्स के बारे में जो एकदम प्रोमिनेंट है उनके बारे में आपको देखने को मिलता है। इसके अलावा कुछ लर्न मेंस हो गए, पोएट्स हो गए, आर्टिस्ट हो गए, इनके बारे में भी आपको जिक्र वगैरह जो है इसमें देखने को मिलता है। तो याद रखिएगा, Ain-I Akbari की पहली दो किताबों में से पहली आपकी मंजिल आबादी है। मंजिल आबादी बादशाह की इंपीरियल हाउस होल्ड और उसके मेंटेनेंस पे रिलेटेड है। सिपाह आबादी सेकंड किताब है, मिलिट्री और सिविल एडमिनिस्ट्रेशन के बारे में बात करती है। कुछ नोबल्स, कुछ लर्न मैंस और आपके जो पोएट्स और इन्फ्लुएंशियल फिलोसफर जो थे उनके बारे में थोड़ा बहुत डिस्क्रिप्शन आपको देखने को मिलता है। तीसरी किताब को बोलते हैं मुल्क आबादी। अब यह किताब बहुत इंपॉर्टेंट है और सबसे वॉल्यूमिनस भी यही है, क्योंकि इसमें फिर आपको पूरे के पूरे जो है देश के बारे में या पूरे के पूरे इलाके के बारे में जो है जिसमें मुगल्स का रूल हुआ करता था, सारी प्रोविंसेस के बारे में अब आपको यहाँ पर जिक्र देखने के लिए मिलता है। तो जो तीसरी किताब है जिसका नाम है Mulk Abadi, is the one which deals with the fiscal side of empire and provides rich quantitative information on revenue rates followed by the accounts of twelve provinces. Important है, याद रखिएगा। तीसरी किताब है आपकी मुल्क आबादी। ये वो किताब है जो आपके पूरे के पूरे अंपायर और इसमें जो अलग अलग आपकी प्रोविंसेस थी उनके फिस्कल साइड के बारे में बातचीत करती है, यानी कि पैसे कैसे आते थे, किस तरह से रेवेन्यू कलेक्ट होता था, क्या आपके सोर्सेस थे रेवेन्यू कलेक्ट असेसमेंट और रेवेन्यू कलेक्शन के, और उसके बाद में फिर उसका इस्तेमाल कैसे होता था, वो सारी की चीज़ों का हिसाब किताब या कैसे रखा जाता था, खर्चा बही खाता कैसे बनाया जाता था, वो सारी चीज़ें यहाँ पर देखी जाती हैं। तो तीसरी किताब जिसका नाम है मुल्क आबादी क्या कर रही है, पूरे के पूरे अंपायर और प्रोविंसेस वगैरह के बारे में आपका जो फिस्कल साइड है उसके बारे में रिच क्वांटिटेटिव इंफॉर्मेशन और आपको देती है रेवेन्यू रेट्स वगैरह के ऊपर। और इसके बाद में फिर इसी में आपकी जो बारह प्रोविंसेस हैं उस वक्त में मुगल्स के टाइम पीरियड की, उन बारह प्रोविंसेस वगैरह का आपको हिसाब किताब या बही खाता मिलता है कि किस वाली प्रोविंस से कितनी कमाई होती है, कौन सी प्रोविंस में क्या चीज़ें ज़्यादा इफेक्टिव हैं, रेवेन्यू असेसमेंट किस बेसिस पर किस प्रोविंस में किया जा रहा है, कलेक्शन कैसे होता है, किस प्रोविंस में कौन से सीजन में प्रोमिनेंट क्या क्या चीज़ें होती हैं, सारी बातचीत आपको देखने के लिए इसमें मिलती है।
This section has detailed statistical information which includes the geographical, tropical and economic profile of all subas and their administrative and fiscal divisions. अब ये जो सेक्शन है जिस मुल्क आबादी वाला, ये जो पूरा का पूरा आपका चैप्टर है या पूरी की पूरी आपकी दफ्तार है, ये पूरा का पूरा पार्ट जो है या पूरे के पूरे इस दफ्तार में आपको क्या क्या देखने को मिलता है, स्टैटिस्टिकल इन्फॉर्मेशन मिलती है डिटेल में। स्टैटिस्टिकल इन्फॉर्मेशन का मतलब क्या, सारा डाटा मिलता है कि यहाँ से इतना टन जो है आपका अनाज होता है, इतने टन के ऊपर इतने लाख रुपए का आपका रेवेन्यू बनता है, ऐसे कलेक्शन हुआ, कितने लोगों को आपने लगाया, ये सारी जो आपका डाटा वगैरह है वो डिटेल में आपको वो स्टैटिस्टिकल इन्फॉर्मेशन यहाँ पर देखने को मिलती है। साथ ही साथ एक अलग अलग जगहों की जो जोग्राफिकल लोकेशंस हैं, उनकी जो जोग्राफिकल प्रोफाइल है, टोपोग्राफिक लोकेशन और टोपोग्राफिक प्रोफाइल जो हो गई, इकोनॉमिक प्रोफाइल जो हो गई, इसका भी आपको जिक्र देखने को मिलता है। सारे जो सूबे हैं, जितने भी आपके स्टेट्स या प्रोविंसेस थी, सबका जिक्र आपको यहाँ पे देखने के लिए मिलता है। इसके अलावा एडमिनिस्ट्रेटिव और फाइनेंस फिस्कल डिवीजन यहाँ पे किस तरह से किया गया है, प्रशासन यहाँ पे चलाने के लिए आपने किस तरीके से डिवाइड किया है और पैसे वगैरह या रेवेन्यू कलेक्शन के लिए आपने क्या व्यवस्था करी है, उसका जिक्र आपको मिलता है। जैसे सरकार हो गए, परगनाज हो गए, महल्स हो गए, ये आपका एरियाज को डिवाइड करने के तरीके हुआ करते थे। परगना जनरली जिलों को बोलते हैं, महल्स आपके कुछ सर्टेन एनक्लेव्स होते थे, सरकार वगैरह जिले और जिले इससे थोड़ा बड़ा या छोटा, इस तरीके के जो एरियाज वगैरह हैं उनके लिए वर्ड कई बार इस्तेमाल होता था। तो इस तरीके के आपके अलग अलग आपके जो डिविजन्स आपको देखने के लिए मिलते हैं, जिससे कि पूरे के पूरे इलाके को ढंग से हैंडल किया जा सके, उसके बारे में जिक्र मिलता है। इसके बाद में जो टोटल आपका मेजर एरिया है उसके बारे में आपको जिक्र मिलता है और हर एक इलाके का जो जामा एसेस किया जाता था या रेवेन्यू जो एसेस किया जाता था उसके बारे में आपको जिक्र मिलता है। ये सारी इंफॉर्मेशन आपको Ain-I Akbari की जो तीसरी किताब है सिपाह मुल्क या मुल्क आबादी, इससे आपको देखने के लिए मिलती है। इससे आपको काफी सारी इंफॉर्मेशन वगैरह बहुत डिटेल में पता चलती है। चलें आगे बढ़ते हैं। तो अब हम लोगों ने ये देखा कि आपकी जो ये किताब है मुल्क आबादी, ये आपको काफ़ी सारी इन्फॉर्मेशन डिटेल में स्टैटिक्स के साथ में देती है। तो अब और वो सारी इन्फॉर्मेशन वगैरह देने के बाद में आपकी जो बारह प्रोविंसेस या आपके ट्वेल्व सूबा हुआ करते थे, बारह सूबे जो हुआ करते थे, उसके बारे में आपको काफ़ी कुछ जिक्र वगैरह जो है देखने के लिए मिलता है। तो जब एक बार इसने सूबे के लेवल पर आपकी इन्फॉर्मेशन वगैरह आपको दे दी, यानी कि आपने इसके एक चैप्टर को पढ़ना शुरू किया और उसमें आपको एक पर्टिकुलर सूबा जैसा है, जैसे बंगाल सूबा है, उसके बारे में आपको जो भी बेसिक इन्फॉर्मेशन वगैरह थी कि बंगाल का सूबा इतना बड़ा है, इसमें आपके ये वाले मेथड्स इस्तेमाल किए जाते हैं, सूबेदार ये बंदा है और इस तरीके से जो है पैसा वगैरह कलेक्ट होता है, ये मेन क्रॉप्स हैं, ये सीज़न है, सारी बातें जब आपने बेसिक लेवल पर देख ली, उसके बाद में फिर आप सूबे से नीचे के लेवल पर आओगे। सूबे से नीचे के लेवल पर आपको Ain-I Akbari जब आप पढ़ते हो तो उसमें आपको डिटेल इन्फॉर्मेशन मिलती है सरकार के बारे में। जैसे अपना स्टेट होता है, स्टेट के बाद में फिर उनके डिवीजन डिस्ट्रिक्ट के फॉर्म में होता है, डिस्ट्रिक्ट के बाद में फिर आपके तहसील होती हैं, तहसील के बाद टाउन, टाउन के बाद विलेज होते हैं। उसी तरीके से इस टाइम पीरियड में क्या हो रहा है, आपके सबसे पहले स्टेट या सूबे की बात हो गई, सूबे के बाद में फिर आपको जो जिले के लेवल के आसपास की कैटेगरी का आप मान सकते हो, सरकार जिसको बोला जाता था, उसके बारे में आपको जिक्र जो है देखने के लिए मिलता है। तो सरकार की लेवल या पोजीशन या रैंकिंग कहाँ पर है, सूबे से नीचे की तरफ में। ये एग्जैक्टली वही है जिस तरह से आपका स्टेट हो गया और स्टेट के नीचे आपकी डिस्ट्रिक्ट आ गई, ठीक है जी।
अब यहाँ पर आपको जब सरकार के बारे में इंफॉर्मेशन देनी है तो फिर वो आपको काफ़ी डिटेल में टेबल्स वगैरह के फॉर्म में देखने के लिए मिलती थी। ये इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा। अब Ain-I Akbari आपको सरकार के नीचे जो सूबा वगैरह के लेवल पर इंफॉर्मेशन है वो कैसे देती है, वो आपको टेबल्स के फॉर्म में या फिर कॉलम्स के फॉर्म में देती है। आठ कॉलम्स के फॉर्म में आपको आ, हर एक सरकार के बारे में इंफॉर्मेशन वगैरह दी गई है। उसमें कितने परगनात या कितने महल आते हैं वो बताया गया है। उसके बाद उसमें कितना कितने किले या फिर कितने फोर्ट्स आते हैं वो बताया गया है। परगनात या महल का मतलब, महल का मतलब यहाँ पे आपका वो राजाओं के महल से मत समझिएगा, महल का मतलब आपका एक पर्टिकुलर इनक्लेव होता है जिसके ऊपर कुछ पर्टिकुलर काम चल रहा हो। जैसे कहीं पर अगर आपने लेट से खेत में थोड़ी आपने गेहूँ या चावल उगा रखे बट उसके एक हिस्से में आपने गन्ना बो दिया तो वो गन्ने को आप एक छोटा सा एक्सक्लूसिव इनक्लेव मान सकते हो, ठीक है जी। या इस तरीके के परगनात या फिर इस तरीके के महल या फिर इनक्लेव्स वगैरह कितने हैं और उनमें स्पेसिफिकली क्या काम हो रहा है, इस पर्टिकुलर सरकार में कितने किले या फिर कितने फोर्ट्स हैं। उसके बाद इसमें मेजर्ड एरिया कितना है, यानी कि इस पर्टिकुलर जिले में वो ज़मीन कितनी है जिसको मेजर कर लिया गया है, जिसके ऊपर फिर रेवेन्यू असेसमेंट किया जा सकता है। इसके लिए वर्ड कौन सा यूज़ किया गया, अराजी या फिर ज़मीन है पैमुदा, ज़मीन पैमुदा या फिर अराजी कितनी है या फिर आपका मेजर्ड एरिया कितना है वो। उसके बाद में आपने जितना रेवेन्यू यहाँ पे कैश में असेस किया है कि पर्टिकुलर जगह से या फिर इस पर्टिकुलर सरकार से हमको इतना इतना पैसा तो मिलना ही है। सरकार से मतलब गवर्नमेंट नहीं, सरकार से मतलब क्या है, जिला जो है इससे हमको इतना इतना पैसा तो जो है मिलना ही मिलना है। वो आपने जो असेसमेंट किया है कैश में, वो कैश में किया गया जो असेसमेंट है उसको नकदी बोला गया है कि इतना इतना पैसा यहाँ से इकट्ठा होना चाहिए। उसके बाद में सुयूर घल का मतलब होता है grants of revenue in charity, मतलब ये कि आपने कितना पैसा चैरिटी में जो है दे देना है, किसी पर्टिकुलर रिलीजियस इंस्टीट्यूशन को, किसी श्राइन वगैरह को आपने अपनी तरफ से कुछ पैसे दे दिए या फिर आपने उनका टैक्स माफ कर दिया तो उसको भी ग्रांट्स में गिन लिया जाता था। इस तरीके से आपने कितनी जो है चैरिटी कर दी है उसको बोला जाता था सुयूर घल। और लास्ट में जमींदार वगैरह कितने हैं इस पर्टिकुलर आपके सरकार में, उसका आपको जिक्र जो है देखने को मिलता है। इससे होता यह है आपको अंदाजा लग जाता है कि कितना क्या पैसा जो है आपका लगना है, कितना क्या आ, कितने क्या जमींदार जो हैं यहाँ पर आपके हैं और इनका फिर कि, इनके अंडर में कितने गांव आते हैं, किसकी कितनी पकड़ है, किससे कितना पैसा जो है आप ले सकते हो, ये सारी बातें जो हैं इसके बेसिस पर डिसाइड की जा सकती हैं। अब इसके जो आखिरी के जो दो कॉलम्स थे, column number seven and column number eight, they contain details of caste of the zamindars and their troops including their horseman, सवार, फुट सोल्जर, प्यादा एंड एलिफेंट फिल। ये इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा। तो ये आपके जो छह कॉलम्स हैं इसमें आपको ये सारी इंफॉर्मेशन देखने को मिल गई कि आपके जिले में या फिर आपकी सरकार में परगनात या महल कितने हैं, किले कितने हैं, आपकी मेजर्ड एरिया कितना है, उस पर आपने एसेस रेवेन्यू कितना निकाला है, उसमें आपका grant of revenue in charity कितना है और जमींदार वगैरह कितने क्या हैं, ये सारी बातें कर ली। आखिरी के जो दो कॉलम्स हैं उसमें आपने क्या किया है, आपने दो चीजें करी हैं। पहला तो ये जो जमींदार वगैरह है इनकी कौन सी कास्ट है, आपने उस चीज को मेंशन किया है। उसके बाद में हर एक जमींदार के पास में मिलिटरीली कितना फोर्स है, उतना वो मिलिटरीली आपने कितना फोर्स है उस चीज को उसको एनालाइज किया है। हॉर्समैन या फिर आपके पास सवार कितने हैं, फुट सोल्जर या फिर आपके पास प्यादे कितने हैं और एलिफेंट्स या फिर फिल आपके पास में कितने हैं, इसका हिसाब किताब रखा जाता था ताकि अगर कभी जरूरत पड़ जाए तो फिर इनका इस्तेमाल किया जा सके। और इससे एक ये असेसमेंट भी रहे कि कोई जमींदार इतना मजबूत या इतना ताकतवर ना हो जाए कि फिर वो बादशाह की अथॉरिटी को जो है चैलेंज करने लगे अपने अपने इलाकों में।
The Mulk Abadi gives a fascinating details and highly complex view of agrarian society in northern India. अब इस किताब को जब आप पढ़ते हो, ये जो दफ्तार है आपका Ain-I Akbari का मुल्क आबादी जिसका नाम है, जब आप इसको स्टडी करते हो तब आपको बहुत फैसिनेटिंग और डिटेल्ड इंफॉर्मेशन मिलती है हिंदुस्तान की जो आपकी एग्रेरियन सोसाइटी है उसकी कॉम्प्लेक्सिटीज के बारे में, खासतौर पे नॉर्थ इंडिया में। तो नॉर्थ में हिंदुस्तान का समाज बहुत समा, सिंपल समाज नहीं था। एग्रेरियन जो आपका सोसाइटी थी, इस एग्रेरियन सोसाइटी के भी अपने जो है अलग अलग एस्पेक्ट्स थे, इस एग्रेरियन सोसाइटी के भी अपनी अपनी अलग अलग परतें या फिर अलग अलग लेयर्स थी, उसके बारे में बहुत डिटेल्ड में इंफॉर्मेशन आपको मुल्क आबादी को पढ़ के मिलती है। The fourth and the fifth book that are Daftars deal with the religious, literary and cultural traditions of people of India and also contains a collection of Akbar's auspicious sayings. अब ये भी इंपॉर्टेंट है कि इसकी जो चौथी और पांचवी किताब है उसमें आपको रिलीजियस, लिटरेरी और कल्चरल ट्रेडिशंस जो थे हिंदुस्तान के, उनके के लोगों के, उसके बारे में पता चलता है, कौन सा धर्म वो मानते हैं, किस तरीके का लिटरेचर यहाँ पे लिखा जाता है, किस तरीके के एपिक्स यहाँ पर हैं, क्या कल्चर यहाँ पे फॉलो होता है और कल्चर में आपको क्या क्या वेरिएशंस देखने के लिए मिलते हैं, ये सारी बातें भी आपको यहाँ पे पता चलती हैं। And also contain a collection of Akbar's auspicious sayings. और अकबर ने क्या क्या बात किस किस चीज के बारे में कही है, क्या उनके कोट्स हैं, क्या उनके विचार हैं, क्या उनकी जबरदस्त बातें हैं जो मतलब सुनने में बड़ी जानदार लगती हैं उस जमाने में, उस तरीके की चीजों को भी जो है इसमें कवर किया गया था। चलें आगे बढ़ते हैं। अब हम लोग कुछ आपके ब्लॉक्स वगैरह ऐसी चीज के कंटेक्स्ट में दिए गए हैं तो उनको हम लोग देखना शुरू करेंगे। तो ये जो ब्लॉक है इसमें हमको अबुल फजल ने किस तरीके से पूरा का पूरा आपका जो ये अकबरनामा लिखा था और उसमें भी Ain-I Akbari के लिए जो डॉक्यूमेंट्स वगैरह इकट्ठे किए थे, कैसे लिखना शुरू किया, किस तरीके से उसने बाकी सारी चीज़ें करी, इसका एक जिक्र उसी के शब्दों में देखने के लिए मिलता है। अब ये एनसीईआरटी में आपको जो ये ब्लॉक है ये दिया गया है इस पर्टिकुलर हेडिंग के साथ जिसका नाम है moistening the rose garden of fortune, यानी कि आपका जो गुलाबों का पूरा का पूरा एक गार्डन है फॉर्च्यून का, उसमें से मैं कुछ ना कुछ जो है निकाल रहा हूँ। तो इस तरीके से एक हेडिंग दी गई है। अब अबुल फजल ने अपने शब्दों में क्या बोला है, आपका पूरा का पूरा Ain-I Akbari या फिर उसके अलावा जो आपका अकबरनामा लिखा था उसके कलेक्शन या उसके उसके लिए जो कंटेंट के कलेक्शन या रिसर्च के बारे में उसने अपनी तरफ से क्या बात कही थी वो थोड़ा सा हम लोग देखेंगे। तो to Abul Fazl son of Mubarak this sublime mandate was given, write with the pen of sincerity the account of the glorious events and of our dominion conquering victories. यानी कि अबुल फजल जो किसका लड़का है, मुबारक का लड़का है, उसको ये आपने जिम्मेदारी जो है बादशाह की तरफ से दी गई थी कि अपने पेन से, अपनी कलम से पूरी सिंसियरिटी के साथ में एक दास्तान लिखो जिसमें हम जिसमें वो सारे ग्लोरियस इवेंट्स का जिक्र आना चाहिए जो हमारे डोमिनियन में हुए हैं, वो सारी की सारी विक्ट्रीज वगैरह जो हैं जो हमने जीती हैं, उन सारी चीज़ों का जो है आपको बही खाता या हिसाब किताब लिखना है। Assuredly, I spent much labor and research in collecting the records and narratives of His Majesty's action, and uh, I was a long time interrogating the servants of the state and of the old members of the illustrious family. तो इस पर्टिकुलर चीज़ का जब मुझे ऑर्डर मिल गया तो उसके बाद में फिर मैंने बहुत ज़्यादा एफर्ट और बहुत ज़्यादा रिसर्च uh, करी है वो सारे के सारे रिकॉर्ड्स वगैरह कलेक्ट करने में, जिससे कि बादशाह ने जो सारे काम किए थे उनके एक्शंस के बारे में जो है नैरेटिव वगैरह बनाने में, कहानी लिखने में, किस्सा कहने में जो है मुझे आसानी हो सके।
और इस चीज़ के लिए मैंने बहुत लंबे वक्त तक जो है आपके जो सर्वेंट्स वगैरह थे स्टेट के, यानी कि जो अलग अलग ऑफिसर्स वगैरह थे, उनका इंट्रोगेशन वगैरह किया है, उनसे मुझे काफ़ी कुछ पता चला। इसके अलावा आपकी जो फैमिली है, जो बड़ी बड़ी इंपॉर्टेंट फैमिलीज वगैरह थी, जो बादशाह के आसपास थी, रॉयल फैमिली और रॉयल फैमिली के आसपास के जो साथ के जो फैमिलीज या परिवार थे, उन लोगों से भी मैंने जो है इन्फॉर्मेशन वगैरह निकालने की कोशिश करी है और उससे भी मुझे काफ़ी कुछ पता चला। I examine both prudent truth speaking old man and active minded right action young ones and reduce their statements to writing. अब इसके बाद में मैंने फिर किया ये कि जितने भी आपके बूढ़े लोग थे जो काफ़ी वक्त आपका जी चुके थे, जिन्होंने काफ़ी ज़िंदगी देख ली थी, मैंने उनकी भी जो है बातों को रिकॉर्ड किया है। और मैंने आपके जो यंग लोग थे जिन्होंने जंगें जाके लड़ी और बाकी सारी चीज़ें करी, मैंने उनके भी स्टेटमेंट्स वगैरह को रिकॉर्ड किया। और जब मैंने सबको सुन लिया तो उसके बाद में उन सबके स्टेटमेंट्स को फिर मैंने राइटिंग में कन्वर्ट किया, उन सबको फिर जो है मैंने लिखकर तैयार किया। इतना जो है अबुल फजल ने बोला। आगे क्या कहता है, आगे बोलता है the royal commands were issued to the provinces that those who from old service remembered with certainty or with amicable of doubt the events of past should copy out the notes and memoranda and transit them to the court. अब इनकी हेल्प के लिए बाकायदा रॉयल कमांड्स वगैरह इशू की गई थी कि ये अकबर के पहले आपका प्रोविंसेस वगैरह कोई ऑर्डर वगैरह दिया गया था कि अकबर के पहले जब इनके पिताजी या इनके दादाजी का राज चला करता था शेरशाह सूरी के टाइम पीरियड के पहले, उस टाइम पीरियड की या उस ओल्ड सर्विस की अगर आपको कोई भी बात जो है ऐसी याद हो जो आपकी आपको लगता है कि आपको बादशाह तक पहुंचानी चाहिए, सर्टिनिटी के साथ में आपको याद हो या फिर ज़्यादा डाउट्स वगैरह आप उसको ना हो, पास्ट में फिर जितने भी इवेंट्स वगैरह घटे थे उन सब के बारे में आप कुछ कॉपी वगैरह में नोट्स उन सारी बातों को अपनी याददाश्त से कॉपी करिए, उनके नोट्स वगैरह बनाइए, उनके मेमोरेंडम बनाइए और उसके बाद में आप उनको सारी जो चीज़ें हैं कोर्ट में कोर्ट में भेजिए, आपका जो रॉयल कोर्ट है इस तक पहुंचाइए। इसके आगे ये बोलते हैं then A second command shone forth from the holy presence chamber to wit that the materials which have been collected should be recited in the royal hearing. इसके बाद में आपका जो सेकंड कमांड दी गई वो ये दी गई कि जितना भी मटेरियल वगैरह कलेक्ट किया गया है इसको रॉयल हियरिंग में, यानी कि बादशाह के सामने पूरा आपका जब कोर्ट लगाया जाएगा उसमें उसको रिसाइट किया जाएगा, उसमें इसको पढ़ा जाएगा। And whatever might have to be written down afterwards should be introduced into the noble volume as a supplement. और ये सब कुछ कलेक्शन के बाद में, ये सब कुछ सुनने के बाद में अब जो भी कुछ आपको लिखा जाना है उसको भी जो है आपको नोबल वॉल्यूम्स में रखना पड़ेगा as a supplement. And that such details as on accounts of the minuteness of the inquiries and the miniatures of affair which could not be then brought to an end should be inserted afterwards at my leisure. तो इसमें बेसिकली ये बोला जा रहा है कि सारा डॉक्यूमेंट वगैरह जिसके बेसिस पे Ain-I Akbari को या फिर अकबरनामा को लिखा जाना है उसको कलेक्ट करके आप बादशाह के सामने जो है रॉयल कोर्ट में पढ़कर सुनाओगे और उसके बाद में इसके बेसिस पर फिर जो भी आप लिखने वाले हो या जो भी आप लिखते जा रहे हो उसको भी वक्त वक्त पर आपको रिसाइट करना है। अब लेट से आपने पूरी किताब लिखकर तैयार कर ली और उसके बाद में फिर कुछ इन्फॉर्मेशन और आ गई, तो वक्त वक्त पर आप वो इन्फॉर्मेशन भी अपने हिसाब से जो है इसमें डालते जाओगे, इसमें आप उसको इंक्लूड करते जाओगे। तो ये जो है लिखा हुआ है। आगे Being relieved by this royal order, the interpreter of the divine ordinance, from the secret anxiety of my heart, I proceeded to reduce into writing the rough draughts which were void of the grace of arrangement and the style. कुल मिला के रॉयल ऑर्डर वगैरह जब मिल गए कि आपने ऐसे ऐसे जो है सारा काम करना है, उसके बाद में जितना भी डॉक्यूमेंट वगैरह मुझे मिला था जिसमें इन्फॉर्मेशन तो थी मगर उसको नैरेटिव के अनुसार आपको जमाना था, कहानी में आपको सीक्वेंस में उनको जमाना था, फिर मैंने उनके ऊपर काम करना शुरू किया और अल्टीमेटली फिर वहां से जो है धीरे धीरे अकबरनामा या फिर आपका इसकी जो Ain-I Akbari है इसकी लिखने की शुरुआत हुई। ठीक है, I obtained the chronicles of event beginning at the nineteen century of the divine era, यानी कि जब nineteen year of the divine era, यानी कि जब बादशाह ने अपना काम वगैरह शुरू किया था तो उसका जो फिर आपका आ, ये जो पूरा का पूरा एरा है जिसमें अकबर ने आपका पूरा ये आ, शासन प्रशासन संभाला था, या पंद्रह सौ पैंसठ, पंद्रह सौ के में आपका सिक्सटी फाइव सिक्सटी सिक्स के आसपास जब अकबर को बादशाह बनाया गया था, तो ये जो सेंचुरी है इसको इसने डिवाइन सेंचुरी बोला और इसका जो उन्नीसवां साल था पंद्रह सौ उन्नीस के आसपास इसने जो है इन्फॉर्मेशन वगैरह इकट्ठी कर कर फिर उसके ऊपर काम करना शुरू किया जब रिकॉर्ड ऑफिस जो है स्टैब्लिश किया गया था। And from rich pages I gather the account of many events, और उसके बाद में इसको काफ़ी सारी इन्फॉर्मेशन वगैरह पंद्रह सौ उन्नीस के बाद से मिलना शुरू हुई और उस सब के ऊपर इसने जो है अपना रिकॉर्ड वगैरह बनाकर तैयार किया। तो कुल मिलाकर Great pains were taken to procure the originals or copies of most of the orders which have been issued to the provinces from accession up to the present day. इसके बाद में बादशाह ने जब से अपना ताज संभाला था उसके बाद से लेके प्रोविंसेस को जितने भी ऑर्डर्स वगैरह दिए गए थे उन सब के रिकॉर्ड्स या उन सब के डाटाज वगैरह को इकट्ठा करने में मैंने काफ़ी ज़्यादा मेहनत करी और बहुत ढूंढ ढूंढ के मैंने रिकॉर्ड निकाले हैं। Uh, I also took much trouble to incorporate many of the reports which ministers and high officials have submitted about the affairs of empire and the events of foreign countries. इसके अलावा मैंने वो भी काफ़ी सारी इंफॉर्मेशन वगैरह इकट्ठी करी जो आपके हाई ऑफिसर्स और मिनिस्टर्स ने बादशाह को सबमिट करी थी, जिसमें आपके या तो अंपायर के अलग अलग जगहों के अफेयर्स के बारे में कुछ बातचीत थी या जानकारी थी, या दूसरे देशों में दूर देशों में क्या चल रहा है उसके बारे में आपको खबर थी। And my labour loving soul was satiated by the apparatus of inquiry and research. और ये सारी जो मेहनत मैंने करी है इससे मेरी आत्मा आपका कह सकते हैं कि शांत थी, मेरी आत्मा जो है उसको खुशी थी इस बात की कि मैंने ये सारी इंफॉर्मेशन वगैरह जो है इकट्ठी करी और इसकी मदद से मैं पूरी की पूरी किताब वगैरह लिख रहा हूँ। I also exerted myself energetically to collect the rough notes and memoranda of sagacious as well as informed man. इसके अलावा मैंने जितने भी आपके लोग वगैरह थे जो पढ़े लिखे थे, जो जिनसे मुझे कुछ ना कुछ इंफॉर्मेशन मिल सकती थी, चाहे वो सेगेशियस हो चाहे वो इन्फॉर्म्ड हो, मैंने सबसे जो है कुछ ना कुछ जानकारियां हासिल करी हैं। By these means I constructed a reservoir of irrigating and moistening the rose gardens of fortune. अब इन सारी चीजों की मदद से मैंने अकबरनामा जो है लिखकर आपका तैयार किया, जिसको उसने रोज गार्डन ऑफ फॉर्च्यून के तौर पर डिनोट किया। तो कुल मिलाकर अपने को यह समझ में आता है यहां से कि अकबरनामा किताब को लिखने में काफी ज्यादा मेहनत हुई थी और बादशाह ने काफी बाकायदा अपनी तरफ से काफी ज्यादा मदद करी थी। अगर ऐसा ना होता तो इतनी इफेक्टिवली ये किताब जो है इस तरीके से बनकर तैयार ना आती। तो सबसे पहले क्या किया गया, लोगों से पूछा गया कि आपको कितनी कितनी बातें याद हैं वो बता दो, जो रॉयल फैमिलीज वगैरह थी उनको कितनी कितनी बातें याद हैं वो बता दो, जो ऑफिशियल डॉक्यूमेंट्स वगैरह इशू किए गए थे वो कलेक्ट किए गए। इसके अलावा और जो आपके पास में लोगों ने जो ऑफिशियल डॉक्यूमेंट्स वगैरह में बादशाह ने जो आपके डॉक्यूमेंट्स अपनी तरफ से इशू किए थे, जो डिक्री की थी और बादशाह के पास में जो इन्फॉर्मेशन वगैरह भेजी गई थी, इन सबको इकट्ठा करके फिर जमाया गया, नैरेटिव वगैरह बनाया गया, इन सबको कोर्ट के सामने रखा गया, इनको आपने एक तरीके से ऑथेंटिकेट कराया कि हाँ भाई ये डॉक्यूमेंट सही है, ये डॉक्यूमेंट गलत है। सारी चीजें होने के बाद में फिर लिखना शुरू किया गया और उसके बाद में फिर काफी साल लगे, तब जाकर इतनी डिटेल में जो है आपकी Ain-I Akbari बनकर तैयार हुई, या फिर आपका अकबरनामा जिसका Ain-I Akbari एक पार्ट है वो बनकर तैयार हुआ। चलें और अब इसके दूसरे एस्पेक्ट्स वगैरह के बारे में हम लोग बातचीत करते हैं। तो यहाँ पर हमको ये बात समझ में आती है कि भाई Ain-I Akbari जो थी इस किताब को लिखने के लिए, या फिर जो अकबरनामा है जिसका पार्ट Ain-I Akbari है, इसको लिखने के लिए काफ़ी ज़्यादा एफर्ट लगे थे, काफ़ी ज़्यादा पेन लगा था और उसके बाद में ये किताब अपना बनकर तैयार हुई है। इसके लिए सबसे पहले आपने ऑफिशियल डॉक्यूमेंट्स वगैरह को कलेक्ट करवाया, उनको ऑथेंटिकेशन करवाया, लोगों की ओरल टेस्टिमनीज वगैरह जो हैं उनको आपने इकट्ठा किया, उसके बाद में उनको राइटिंग में लिखा, क्रॉस चेक किया, क्रॉस वेरीफाई करवाया और उसके बाद में फिर उसको यूज़ किया। ऑफिशियल्स ने जितने भी डॉक्यूमेंट्स वगैरह बादशाह को भेजे थे उसके बारे में आपने जो है उनको कलेक्ट किया। इसके अलावा आप अलग अलग सूबों में घूमे, उनके बारे में इंफॉर्मेशन इकट्ठी करी। बादशाह के पहले जो उनके पिता और उनके दादाजी वगैरह यहाँ पर आ चुके थे और उसके अलावा भी जो यहाँ पर दूसरी चीज़ें हो रही थी उसके बारे में आपने जो है काफ़ी कुछ रिकॉर्ड करवाया और भी बहुत सी चीज़ों का आपने इस्तेमाल किया इस पूरे के पूरे डॉक्यूमेंट को जितना हो सके उतना ज़्यादा ऑथेंटिक बनाने के लिए। और उसके बाद में फिर सारे डॉक्यूमेंट्स को आपने नैरेटिव के हिसाब से जमाया, उसमें आपने उनको सीक्वेंस वगैरह में किया, सारी चीज़ें वगैरह आपने कर कर तैयार करी, तब आपकी जो किताब है आ, वो या फिर आपका जो डॉक्यूमेंट है Ain-I Akbari वो निकल कर आया। अब हालांकि Ain-I Akbari जो है यहाँ से आप इसको इस तरह से भी कह सकते हो कि बेसिकली आपने उन सारे डॉक्यूमेंट्स वगैरह को जो है जमाया ही तो है, डॉक्यूमेंट्स वगैरह को कलेक्ट करके एक रिप्रोड्यूस ही तो किया है। ये बात पूरी तरीके से कहना सच नहीं होगी। ये बात इसलिए पूरी तरह से कहना सच नहीं होगी कि आप ने नो डाउट इसमें कि ऑफिशियल पेपर्स वगैरह जितने भी इशू किए गए थे अकबर के राइन के शुरुआती वक्त में या फिर अकबर के पहले के जो आपके राजा वगैरह रहे उसके टाइम पीरियड में, उसका रिप्रोडक्शन आपको देखने के लिए मिलता है। मगर इसके अलावा आपको और भी बहुत सारी इंफॉर्मेशन, उसके अलावा और भी आपको बहुत सारी चीज़ें इस पर्टिकुलर डॉक्यूमेंट से, इस पर्टिकुलर आपका जो ये किताब वगैरह इससे देखने के लिए मिलती हैं। एक इंपॉर्टेंट बात और है कि पूरा पूरा जब आपने लिखकर तैयार कर लिया, जब इसका आपने मैन्यूस्क्रिप्ट एक बार बनाकर तैयार कर लिया, अबुल फजल ने मैन्यू आपका अकबरनामा का या फिर आपका Ain-I Akbari का जब पूरा का पूरा मैन्युस्क्रिप्ट बनाकर तैयार कर लिया, उसके बाद में इसको कम से कम पांच बार रिवाइज किया गया था, जिससे कि अपने को एक बात समझ में आती है कि अबुल फजल ने अपनी तरफ से जो है इसकी ऑथेंटिसिटी वगैरह को लेकर बहुत ज़्यादा अपनी तरफ से आ, कह सकते हैं किफ़ायत बरती थी, काफ़ी ज़्यादा उसने सीरियसली काम किया था, उसने अपनी तरफ से किसी तरीके की कोई कमी नहीं छोड़ी थी इस बात को ध्यान में रखते हुए कि यार कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए। तो पूरी तरह एक हाई डिग्री ऑफ कॉशन जो है on the part of Abul Fazal आपको देखने के लिए मिलता है ऑथेंटिसिटी के पॉइंट ऑफ व्यू से अगर देखा जाए। जैसे कि एक एग्जाम्पल हम लोग ले सकते हैं, ओरल टेस्टिमनीज जितनी भी ली गई, यानी कि जितने भी आपके बूढ़े बुजुर्ग लोगों की ओरल टेस्टिमनीज वगैरह आपको मिली, या फिर जो जवान या युवा लोगों की या, या आपका मिडिल एजेस के जो लोग वगैरह थे उनकी जो ओरल टेस्टिमनीज आपको मिली, इनको आपने फैक्ट्स वगैरह के रूप में इनकॉर्पोरेट करने के पहले किताब में कई जगहों से क्रॉस चेक करवाया, क्रॉस वेरीफाई करवाया।
और जो क्रॉस चेक या क्रॉस वेरीफाई होने के बाद में आपको लगा कि नहीं ये सच के ज़्यादा करीब है, सिर्फ उन्हीं पर्टिकुलर टेस्टिमनीज वगैरह को फैक्ट्स के रूप में जो है आपने अपने शामिल किया है, फैक्ट्स के रूप में आपने इसको पूरा जो है अपने आ, जो किताब वगैरह है आपका Ain-I Akbari की इसमें शामिल किया। नहीं तो फिर काफ़ी सारे फैक्ट्स वगैरह को आपने डिस्कार्ड भी किया, काफ़ी सारी आपकी जो ओरल टेस्टिमनीज थी उनको डिस्कार्ड भी किया जब वो आपके जब उनका आप क्रॉस वेरिफिकेशन वगैरह नहीं कर पाए। पांच पांच बार आपने अगर इसका रिवीजन वगैरह किया है और काफ़ी सारी चीज़ों को एडिट किया, ओमिट किया, तो उससे ये भी समझ में आता है कि आपने अपनी तरफ से बहुत ध्यान रखा था इस किताब को लिखने में। In the quantitative sections, all numeric data were reproduced in words so as to minimize the chances of subsequent trans uh, transcriptional errors. ये भी एक इंपॉर्टेंट बात है कि जहां जहां पे आपको डाटा वगैरह देने की बात आई तो कई बार क्या होता है, डाटा को अगर आप नंबर में लिखोगे तो नंबर्स कई बार एक जैसे लगते हैं देखने के लिए, ठीक है जी। जैसे कि सात कई लोग ऐसा बनाते हैं और कई लोग वन को भी ऐसा लिख देते हैं, तो अब कई बार जो है सात और वन में आपको फर्क नहीं समझ में आता, ठीक है। कई बार जैसे नाइन आपको ऐसा बनाना है तो नाइन को कई बार लोग वन को भी इस तरह से जो है लिख देते हैं, तो वन और नाइन में कंफ्यूजन हो जाते हैं। इस तरीके की चीजें हैं कि नंबर्स को लेके किसी तरीके का कोई इशू ना बने, नंबर्स को लेके किसी तरीके की कोई प्रॉब्लम वगैरह ना बने, इस बात को ध्यान में रखते हुए बाकायदा यहाँ पे जो शब्द जो नंबर्स हैं उनको वर्ड्स में लिखा गया था, ताकि क्वांटिटेटिव सेक्शन जो है जहां पे डाटा वगैरह दिया जा रहा है तो न्यूमेरिकल डाटा को लेकर किसी भी तरीके का कोई एरर ना हो सके या कम से कम मिनिमाइज किया जा सके एरर वगैरह। हालांकि इतना सब होने के बाद में भी जितने भी आपके हिस्टोरियंस हैं जिन्होंने भी आपका Ain-I Akbari को पढ़ा है, उन्होंने एक बात नोटिस करी है, उन्होंने एक बात को पॉइंट आउट किया है कि इतना सब करने के बाद में भी Ain-I Akbari में अपनी खुद की कुछ प्रॉब्लम्स हैं और ये पूरी तरीके से आपका एरर फ्री नहीं है, और अगर एरर फ्री है भी तो भी इसमें कई जगहों पे आपको इसमें काफी सारी प्रॉब्लम्स या फिर आपको काफी सारी दिक्कतें या विकृतियां समझ में आती हैं और उसके बारे में भी हिस्टोरियंस ने बात करी है। जैसे कि कई जगहों पे हिस्टोरियंस ने बोला है कि इतना ज्यादा आपने ध्यान रखा था नंबर्स वगैरह को लेकर, उसके बाद में भी न्यूमरस एरर जो है आपको टोटलिंग वगैरह में देखने के लिए मिलती हैं, यानी कि सारे नंबर्स वगैरह को ऐड करके जो टोटल वगैरह आपको निकालना था उसमें आपको गलतियां समझ में आती हैं। हालांकि ऐसा भी नहीं है कि ये बहुत बड़ी मिस्टेक वगैरह रही हो, इसको आप इस तरह से मान सकते हो कि अरिथमेटिक में एक सिंपल सा आपका स्लिप है, क्योंकि कैलकुलेटर वगैरह तो तब होते नहीं थे, अब ऐड करने में बहुत बड़े बड़े डाटाज हैं तो इधर उधर थोड़ा बहुत मिस्टेक हो जाती है, बस वैसा ही हुआ। सिंपल स्लिप्स ऑफ अरिथमेटिक और ट्रांसक्रिप्शन बाय अबुल फजल असिस्टेंट, और ये लगता भी नहीं है कि अबुल फजल के द्वारा की गई गलतियां, ऐसा लगता है कि अबुल फजल के जो असिस्टेंट्स वगैरह थे उन्होंने जो गलतियां वगैरह करी थी ये बेसिकली वो थी, और उसके और वो गलतियां जो है अबुल फजल के ये जो किताब में जो है उनके असिस्टेंट के कारण जो अरिथमेटिक में कुछ मिस्टेक हो गई या ट्रांसक्रिप्शन में कहीं इधर उधर गलती हो गई, वो सारी चीजें आपको देखने को मिलती हैं। They are generally minor and do not detect from the overall and do not detract from the overall quantitative veracity of the manual. हालांकि अब ये छोटी मोटी मिस्टेक्स हैं, कहीं थोड़ा बहुत आपका एरर वगैरह हो गई है, मगर ओवरऑल अगर आप बात करोगे तो पूरे के पूरे मैनुअल का जो एक आपका सार है वो, वो पूरे के पूरे मैनुअल की जो क्वांटिटेटिव वेरासिटीज हैं, यानी कि उसका जो ऑथेंटिकेशन है, इन सारी चीजों से वो आपको डिस्ट्रैक्ट नहीं करती, वो आपको डिट्रैक्ट नहीं करती। ये भी इसकी एक खासियत है कि कुछ छोटी मोटी मिस्टेक्स हैं मगर ओवरऑल किताब जो है ऑथेंटिक है, इसमें कोई खास गलतियां आपको समझ में नहीं आती। चलें आगे बढ़ते हैं।
तो एक ये लिमिटेशन हम लोगों ने देखा कि न्यूमेरिकल में थोड़ी बहुत दिक्कत आ रही थी, न्यूमेरिकली जितना भी डाटा वगैरह था उसको ऐड करने में कहीं पे आपको थोड़ा बहुत एरर वगैरह देखने को मिल रहा था, बट माइन्यूट एरर्स वगैरह थे, इनको आप अवॉइड कर सकते हैं या फिर इनको आप डिस्कार्ड कर सकते हैं। इसके बाद में दूसरी जो लिमिटेशन आपको Ain-I Akbari में दिखती है वो है आपके क्वांटिटेटिव डाटा के नेचर में आपको जो है दिक्कत देखने को मिलती है। एक तो यह है कि नंबर्स वगैरह को ऐड करने में मिस्टेक हो गई तो चलो वो तो एरिथमेटिक की प्रॉब्लम है, समझ में आती है, मगर कई जगहों पर आपको ये जो क्वांटिटेटिव डाटा डाला डाला गया है इसमें भी आपको जो है इसका जो नेचर है, इसकी जो प्रकृति है, उसमें भी आपको दिक्कत, दोष, फॉल्ट या फिर फ्लॉज वगैरह जो है समझ में आते हैं। कैसे, वो हम लोग देखते हैं। सबसे पहले तो डाटा वगैरह जितना भी कलेक्ट किया गया था वो यूनिफॉर्मिक, वो सारी की सारी प्रोविंसेस से यूनिफॉर्मली कलेक्ट नहीं किया गया था। ये एक इंपॉर्टेंट बात है। डाटा जितना भी कलेक्ट हुआ था सारी की सारी प्रोविंसेस वगैरह से यूनिफॉर्मली कलेक्ट नहीं हुआ है। ऐसा नहीं था कि आपने सारी की सारी प्रोविंसेस में जाके एक ही तरीके का जो इन्फॉर्मेशन है वो सबसे बराबरी से इकट्ठी करी हो। कहीं पर आपको ज़्यादा इन्फॉर्मेशन मिल गई, कहीं पर आपने उतने एफर्ट नहीं मारे, या फिर कहीं पर आपको उतनी ज़्यादा इन्फॉर्मेशन या एफर्ट वगैरह, उतनी ज़्यादा जो डाटा वगैरह आपको नहीं मिला। एक एग्जाम्पल भी दिया गया है। For example, while for many subas detailed information was compiled about the caste composition of zamindar, such information is not available for Bengal and Odisha. तो ये एक ये information भी इन्होंने बताई है कि सूबों के बारे में जैसे आपको जितने भी आपके ज़मींदार वगैरह थे, तो कितने ज़मींदार किस सरकार में या किस ज़िले में आपको देखने को मिलते हैं, कितने ज़मींदार बड़े हैं, कितने ज़मींदार मझौले हैं, कितने ज़मींदारों को आप छोटा मान सकते हो, कितने ज़मींदारों के अंडर में कितने कितने गाँव आ रहे हैं, ये सारी इन्फॉर्मेशन वगैरह जो है कंपाइल की गई थी और उसके बाद में इसको जो है Ain-I Akbari में शामिल किया गया। मगर अब मजे की बात यह आती है कि बंगाल जो शायद सबसे ज्यादा बड़ा और सबसे ज्यादा रिच सूबा हुआ करता था मुगल अंपायर का, उसके बारे में और उड़ीसा के बारे में अब जमींदारों की एक कास्ट और उनके कंपोजिशन की इंफॉर्मेशन वगैरह आपको मौजूद नहीं है या फिर आपको देखने के लिए नहीं मिलती। तो इससे अपने को फिर समझ में आता है कि ये फिर वही बात आ जाती है कि आपका जो डाटा है उसके नेचर में कमी है। अगर आपने क्वांटिटेटिव डाटा देना है तो सारी प्रोविंसेस के बारे में होना चाहिए, कुछ के बारे में अगर कलेक्ट ही नहीं किया इसका मतलब फिर या तो वो काम ढंग से हुआ नहीं था, लोग आलस खा गए थे, या फिर हो सकता है कि कुछ पर्टिकुलर रीजंस वगैरह के कारण जो शायद हम लोगों को आ, ये लोग कन्वे नहीं करना चाहते थे, उन पर्टिकुलर रीजंस वगैरह के कारण जो है इस तरीके की डाटा को दबा दिया गया या फिर मेंशन नहीं किया गया, क्योंकि ये कोई सेंस नहीं बनाता कि बंगाल और उड़ीसा के जमींदारों की कास्ट और कंपोजिशन के बारे में कहीं पे कोई जिक्र नहीं देखने को मिलता और उसी किताब में बाकी सारी प्रोविंसेस के जो आपके जमींदार वगैरह हैं उनकी उनकी कास्ट और कंपोजिशन के बारे में डिटेल में जो है जिक्र आपको किया गया। इसी तरीके से Uh, while the fiscal data from subas is remarkable for its richness, some equally vital parameters such as prices and wages from these uh, from same areas uh, are not as well documented. तो इसी तरह से एक और इंफॉर्मेशन दी गई है कि सूबों में आपका फिस्कल डाटा जो है वो बहुत डिटेल में आपको दिया गया है कि उसकी रिचनेस वगैरह जो है वो आपको डिटेल में बताई गई है, इसमें कोई दिक्कत नहीं है कि आपका जो भी डाटा वगैरह है आ, आपका फिस्कल से रिलेटेड कि कितना टैक्स कहाँ पे कलेक्ट होता है, कितना रेवेन्यू असेसमेंट है, कैश में कितना लिया जा रहा है, काइंड में कितना लिया जा रहा है, डिटेल में सारी इंफॉर्मेशन बताई गई। इसमें कोई डाउट की बात नहीं है कि ये इंफॉर्मेशन बहुत रिच है और आपको काफी ज्यादा वाइटल सोर्सेज ऑफ इंफॉर्मेशन इस पर्टिकुलर टाइम पीरियड के बारे में आपको देती है। मगर जैसे अब आपका फिस्कल इंफॉर्मेशन वगैरह में काफी ज्यादा रिचनेस है, उसी तरीके का और भी कुछ डाटा होता है जिसके बारे में आपको कुछ अंदाजा होना चाहिए था, जैसे कि वेजेस वगैरह हो गई किसी पर्टिकुलर एरिया में, इस तरीके की इंफॉर्मेशन वेल डॉक्यूमेंटेड नहीं है। इस तरीके की इंफॉर्मेशन वगैरह के बारे में आपको ज्यादा जिक्र वगैरह कहीं पे एज सच देखने के लिए Ain-I Akbari में नहीं मिलता है। चलें आगे बढ़ते हैं। The detailed list of prices and wages that the, uh, that the Ain-I Akbari does uh, provide is mainly derived from data pertaining to areas in or around the imperial capital of Agra and is therefore of limited relevance for the rest of the country. अब जो कि हम बात यहाँ पे कर रहे थे कि वेजेस वगैरह को वेल डॉक्यूमेंट नहीं किया गया है, मतलब वेल डॉक्यूमेंट नहीं किया गया का मतलब यह है कि कुछ जगहों के बारे में तो थोड़ी बहुत इंफॉर्मेशन ली गई है, मगर सबके बारे में जो है बहुत डिटेल में आपने इंफॉर्मेशन नहीं दी है। तो वही बात यहाँ पे की गई है कि जो थोड़ा बहुत भी वेजेस का डिटेल्ड इंफॉर्मेशन या प्राइस लिस्ट आपको देखने को मिलती है कि ये चीज इतने में बिक रही है, ये चीज इतने में बिक रही है, ये सारी की सारी इंफॉर्मेशन आगरा जो आपका कैपिटल हुआ करता था उस वक्त उसके आसपास के इलाकों के बारे में ही है। तो इससे अपन पूरे के पूरे देश के बारे में जो है इंफॉर्मे आप अंदाजा नहीं लगा सकते, इससे पूरे के पूरे देश के का जो है आप एक हिसाब नहीं लगा सकते कि अलग अलग जगहों पे आपके बाकी सारी चीजों के वेजेस वगैरह क्या रहे होंगे। तो इससे फिर यही बात समझ में आती है कि in spite of the fact कि Ain-I Akbari, in spite of the fact कि Ain-I Akbari एक बहुत डिटेल किताब है, बहुत रिच सोर्स है आपको मुगल अंपायर के बारे में, और इस टाइम पीरियड में जो अलग अलग आपके एस्पेक्ट्स वगैरह थे, जमींदार हो गए, peasants हो गए, स्टेट हो गए, इसके बारे में आपको काफी सारी इंफॉर्मेशन देते जरूर है, मगर फिर भी जैसे कोई भी चीज परफेक्ट नहीं होती है दुनिया में, कोई भी चीज परफेक्ट नहीं है, उसी तरह से ये किताब में भी अपनी कुछ कमियां हैं, अपने कुछ फ्लॉज हैं, और इसको पढ़ते वक्त, इससे इंफॉर्मेशन निकालते वक्त, इतिहास लिखने में इसका इस्तेमाल करते वक्त हमको इन सारी जो आपके फैक्ट्स वगैरह हैं, जो आपके लिमिटेशंस हैं, उनका ध्यान रखना पड़ता है या रखना पड़ेगा, नहीं तो फिर हम लोग सही कंक्लूजन पर नहीं पहुंचेंगे। चलें आगे बढ़। So with this we come to the end of the discussion of chapter. इसके जितने भी टॉपिक्स वगैरह थे हम लोगों ने पूरे पढ़कर ख़त्म किए हैं। पूरा का पूरा जो आपका चैप्टर था, इसके जो जो एस्पेक्ट्स वगैरह थे सबको डिटेल में एनसीईआरटी में जो जो बातें दी गई थी हम लोगों ने देखकर ख़त्म किया है। अब जो इसका लास्ट टॉपिक बचा हुआ है वो इसकी टाइमलाइंस वो हम लोग डिस्कस करेंगे और उसी के साथ में फिर ये चैप्टर जो है हमारा कंक्लूड हो जाएगा, कंप्लीट हो जाएगा। चलें तो अब हम लोग पूरा का पूरा जो चैप्टर है इसको डिटेल में हमने देख लिया, इसके एक एक एस्पेक्ट को हम लोगों ने डिस्कस कर लिया। अब हम लोग बात करेंगे इसकी टाइमलाइन के बारे में। तो बेसिकली इसकी जो टाइमलाइन है वो आपका मुगल अंपायर जो रहा है उसके जो लैंडमार्क्स वगैरह थे या उसके टाइम पीरियड में जो जो चीज़ें हुई हैं ये उसकी टाइमलाइन है, उसके बारे में हम लोगों ने बातचीत करनी है। 1526 में बाबर जो है वो आया हिंदुस्तान और इसने इब्राहिम लोदी को आपका जो पहली बैटल हुई थी पानीपत की उसमें हरा दिया और यहाँ से आपके मुगल एम्पायर की शुरुआत होती है और वो पहला मुगल एम्परर बनता है। 1530 से 1540 के बीच में अब आपका बाबर की मौत हो जाती है 1530 के आसपास। 30 से 40 में हुमायूं जो है अपने शासन का जो पहला हिस्सा था वो करता है। 1540 में उसको दो बैटल्स हुई थी 39 और 40 में, जिसमें शेरशाह सूरी ने हुमायूं को हरा दिया था। उसके बाद में उसको भागना पड़ता है, दौसा में और कन्नौज में दो लड़ाइयाँ हुई थी। उसके बाद में हुमायूं ईरान भाग जाता है। उसके बाद में चालीस पंद्रह से लेकर पचपन के बीच में जो है अब आप यहाँ पे आपका शेरशाह सूरी का जब राज रहता है तब तक आपका हुमायूं आपका ईरान में बैठा रहता है। सफाविद रूलर जो थे आपके ईरान में, उनके कोर्ट में जो है वहाँ पे बैठा रहता है। जब शेरशाह सूरी की मौत की खबर इसको मिलती है तो 1555-56 के बीच में हुमायूं जो है वापस हिंदुस्तान लौटता है और उसके बाद में फिर इस इलाके में फिर से कब्जा करता है। अब मगर फिफ्टी फाइव में लौटने के बाद, कब्जा करने के बाद एक ही साल वो रूल कर पाता है और अगले साल उसकी आपका जो उसकी लाइब्रेरी थी उसकी सीढ़ियों से गिरकर उसकी मौत हो जाती है। पंद्रह सौ छप्पन में अकबर जो है वो अपना शासन संभालता है, तेरह साल की उम्र में राजा बनता है और पंद्रह सौ छप्पन से लेकर सोलह सौ पाँच तक अकबर का राज, राज चलता है। इसके बाद सोलह सौ पाँच से लेकर सत्ताईस तक में आपके जहांगीर का राज आता है, फिर सोलह सौ अट्ठाईस से लेकर अट्ठावन तक में शाहजहां का राज आता है और उसके बाद में सोलह सौ अट्ठावन से लेकर सत्रह सौ सात तक आपके औरंगजेब का जो है रूल आता है। इसके बाद में सेवनटीन थर्टी नाइन, सेवनटीन थर्टी नाइन तक आपका मुगल अंपायर काफी कमजोर हो गया था। तो ईरान से आपका जो नादिर शाह है, नॉट ईरान, अफगानिस्तान, ईरान के जो इलाके हैं, यहाँ से जो आपका नादिर शाह है वो दिल्ली इन्वेड करता है, वो इंडिया इन्वेड करता है और दिल्ली को सैक करके रख देता है। इनफैक्ट कई लोग ये बोलते हैं कि उसने तलवार उठा के ये बोला था कत्ले आम जारी रहे जब तक तलवार नीचे नहीं करूं, और दो तीन दिन तक लगातार दिल्ली में खूब मारकाट और लूट वगैरह जो है मचाई गई थी। काफी सारी चीजें भी ये लूट कर ले गया यहाँ से, तख्ते ताउस और बाकी सब, और कुल मिला के जो है यहाँ से एक फिर एक दौर शुरू हो गया जिसमें अफगान और बाकी सारे लोग जो है हर कभी यहां पर आके रेड करने लगे। अल्टीमेटली सत्रह सौ इकसठ आया, अहमद शाह अब्दाली ने जो है मराठों के साथ पानीपत में तीसरी लड़ाई लड़ी, इसमें मराठों की हार हुई और यहां से मराठा अंपायर का जो एक एम्बिशन था कि पूरे हिंदुस्तान के ऊपर हम लोग जो है राज करेंगे, कम से कम दस सालों के लिए इंफॉर्मेशन ये जो आपका एक इच्छा थी, ये डिजायर थी, रुक गई, क्योंकि दस सालों के अंदर अंदर फिर से मराठा रिवाइवल रिवाइवल हुआ और जितना इलाका सत्रह सौ इकसठ में ही आ रहे थे सेवनटीन सिक्सटी, सेवेंटी वन, सेवेंटी थ्री आते आते सब कुछ जो है जीत लिया था। और इसके अलावा और भी काफी सारी चीजें इन लोगों ने यहाँ पे करी थी। खैर सेवनटीन सिक्सटी फाइव में आपका जो बंगाल की दीवानी है वो ईस्ट इंडिया कंपनी को ट्रांसफर होती है और यहां से हिंदुस्तान के, के ऊपर अब यूरोपियंस वगैरह जो हैं इनका शासन वगैरह शुरू होता है, हिंदुस्तान के कुछ इलाकों में शुरू होता है जो बढ़ते बढ़ते फिर पूरे इंडिया में जाएगा। अल्टीमेटली एटीन फिफ्टी सेवन आखिरी मुगल रूलर जो बहादुर शाह जफर थे, इनको ब्रिटिशर्स जो हैं एग्जाइल इनका सत्ता से उतार देते हैं और आपको रंगून भेज दिया जाता है एग्जाइल में, जहां पे एटीन सिक्सटी टू में इनकी मृत्यु हो जाती है और आपका अठारह सौ सत्तावन में आपका जो फाइनली जो मुगल अंपायर है ये समाप्त हो जाता है, ये खत्म हो जाता है। तो पंद्रह सौ छब्बीस से सोलह सौ छब्बीस, सत्रह सौ छब्बीस।
1826 और उसके बाद अठारह सौ सत्तावन, लगभग 300 साल से ज्यादा ये एम्पायर जो है चला, जिसमें अकबर, उसके बाद में आप मान सकते हैं इनका जो इनके जो बाद में जहांगीर आए वो और शाहजहां, तीन लोगों के टाइम पीरियड में रूल अच्छा था। औरंगजेब ने जब तक अपना बाइगट पॉलिसीज वगैरह वो लेकर नहीं आया, धार्मिक उन्माद जब तक नहीं लेकर आया तब तक ठीक चला। उसके बाद से फिर जो रिवोल्ट्स होना शुरू हुए, वहां से डाउनफॉल शुरू हुआ, तो होते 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 1857 में आके अपना सारा का सारा जो शासन वगैरह है वो समाप्त होता है और यहाँ पर आकर मुगल अंपायर 1857 में खत्म होता है। तो इसी के साथ में आपकी जो टाइमलाइन है वो भी खत्म होती है और टाइमलाइन के साथ में ही जो है आपका ये चैप्टर जो है पूरी तरीके से समाप्त होता है। We have blunted it well, we have blunted it well. हमने इसको डिटेल में जो है पढ़कर खत्म किया है। इसके एनसीईआरटी में जो जो टॉपिक्स दिए गए एक एक एस्पेक्ट के बारे में हम लोगों ने डिटेल में जो है बातचीत वगैरह करी है। चलें आगे बढ़ते हैं। So with this we come to the end of the session. आज का जो अपना सेशन था इसमें हम लोगों ने अपनी जो ये चैप्टर है हिस्ट्री क्लास ट्वेल्थ की जो दूसरी हमारी किताब है उसका चैप्टर नंबर एट या थीम नंबर एट, इसको हम लोगों ने डिटेल में पढ़कर ख़त्म किया है। इसके सारे एस्पेक्ट्स वगैरह को हम लोगों ने यहाँ पर देख लिया है। तो ये सेशन जो है यहाँ पे समाप्त होता है और इसी के साथ में ये चैप्टर भी जो है यहीं पर आपका ख़त्म होता है। हालांकि समाप्त करने से पहले, आपसे विदा लेने से पहले मैं आप लोगों को बताना चाहूँगा कि आप लोग Magnet Brains की हमारी वेबसाइट पर जाइए। यहाँ पर सारा का सारा जो क्वालिटी कंटेंट है एक्सक्लूसिवली आप लोगों को फ्री ऑफ कॉस्ट एक्सेस करने के लिए मिलता है। और कई बार जैसे बच्चे यूट्यूब पे शिकायत करते हैं कि उनको प्लेलिस्ट ढूंढने में दिक्कत आती है, तो उस चीज़ का भी यहाँ पर खास ख्याल रखा गया है। यहाँ पर सारा का सारा जो कंटेंट है एकदम ऑर्डर्ड तरीके से, ऑर्डर्ड फैशन में अरेंज किया गया है, जिससे आपको प्लेलिस्ट वगैरह ढूंढने में, किसी सब्जेक्ट को ढूंढने में कोई दिक्कत नहीं आएगी। चैप्टर्स आपको लॉजिकल सीक्वेंस में अरेंज जो है मिल जाएंगे। तो जैसे ही आप Magnet Brains की वेबसाइट पर आते हैं, सारा का सारा जो कंटेंट है आपको इस तरीके से अरेंज फैशन में देखने के लिए मिलेगा। अगर आपने सीबीएसई इंग्लिश मीडियम का कंटेंट पढ़ना है तो वो अलग है, हिंदी मीडियम का अलग है, स्पोकन इंग्लिश का, NTSC, olympiad, IIT, JEE, NEET और JAIIB, CAIB और इस तरीके के जितने भी एग्जामिनेशन हैं सबका कंटेंट अलग अलग बना हुआ है। अब लेट्स से अगर आपको हिस्ट्री, आपको इंग्लिश मीडियम सीबीएसई पढ़ना है, आपने उस पर क्लिक किया तो उसका सारा का सारा जो कंटेंट है आपका किंडर गार्डन से लेकर क्लास ट्वेल्व तक सब निकल कर आ जाएगा। साथ साथ आपके एक्स्ट्रा लर्निंग का कंसेप्ट, एनसीईआरटी के एक्सप्लेनर वगैरह सब कुछ जो है आपका आपको एक्सेस करने के लिए मिल जाएगा। अब लेट्स से आपने क्लास ट्वेल्थ पे क्लिक किया तो क्लास ट्वेल्थ का फिर जितना भी सिलेबस है, जितने भी आपके सब्जेक्ट्स हैं, सारे के सारे कोर्सेज आपके सामने आ जाएंगे। हिस्ट्री हो गया, पॉलिटिकल साइंस हो गया, ज्योग्राफी हो गया, लीगल स्टडीज हो गया, इसके अलावा आपकी साइंस हो गई, मैथ्स हो गया, जितने भी हैं सारे के सारे सीक्वेंस में आपके सामने आ जाएंगे। अब आपने करना यह है, जो भी सब्जेक्ट पढ़ना है आपने उस पर क्लिक करना है। लेट्स से अगर आपको क्लास ट्वेल्थ की हिस्ट्री पढ़नी है, आपने उस पर क्लिक किया, जैसे अब यहाँ पर आपका आ, क्लास ट्वेल्थ की history theme one, theme two, theme three, इस तरीके से पूरा का पूरा अरेंज्ड है। तो इस पे जैसे ही आप क्लिक करेंगे क्लास ट्वेल्थ की हिस्ट्री पे या किसी भी सब्जेक्ट पे फॉर that matter, उसका सारा का सारा जो कंटेंट है वो निकल कर आ जाएगा। जैसे क्लास ट्वेल्थ की हिस्ट्री पे आपने क्लिक किया वैसे ही आपको सिलेबस का ओवरव्यू और या फिर आप, आपका जो भी सिलेबस वगैरह आपको पढ़ना है उसका एक छोटा सा बिगिनिंग आपको देखने को मिलेगी और उसके बाद में सारा का सारा जो कंटेंट है वो सीक्वेंस में आपका अरेंज है। Theme one, theme two, theme three और हर एक थीम के हर एक चैप्टर के कितने लेक्चर्स हैं वो भी साथ में मेंशन है आपको, जैसे पहले से अंदाजा रहे कि कौन कौन कितने लेक्चर्स आपको एक चैप्टर को कवर करने के लिए पढ़ना पड़ेंगे। प्लस उस लेक्चर में फिर आपको क्या क्या मिलेगा एक एक लेक्चर में वो भी आपको डिटेल में जो है हर एक लेक्चर के साथ में पता चलता जाएगा। तो इसमें से फिर आप पढ़ना शुरू कर सकते हैं, जितना चाहें आप उतना पढ़ सकते हैं, जितना चाहें आप उतना एक्सेस कर सकते हैं। एंड अल्टीमेटली फिर वही बात है, इस नॉलेज की मदद से आप अपने एग्जामिनेशंस में अच्छा परफॉर्म करिए, इसकी मदद से आप जो कॉम्पिटिटिव एग्जामिनेशंस में सारा का सारा कंटेंट पूछा जाता है उसमें आप अच्छा परफॉर्म कर सकते हैं। अच्छा, अपने करियर वगैरह को बनाने के लिए आप इसका यूज़ कर सकते हैं और ये सारा का सारा content exclusively free of cost है, तो इसके लिए आपको कुछ भी पे करने की ज़रूरत नहीं है। तो ना सिर्फ आप लोग इसका इस्तेमाल करें, अपने दोस्तों तक, अपने जानने पहचानने वालों तक, जितने भी नीडीज़ हैं जो आ, जिन जिन तक कि आपको लगता है कि सारी की सारी इन्फॉर्मेशन पहुंचनी चाहिए उन तक पहुंचाएं। ये सारा का सारा आपका कंटेंट वगैरह उनको भी बताएं कि एक्सेस किया जा सकता है और जितना हो सके ज्ञान के प्रचार प्रसार में अपना कंट्रीब्यूशन दें। मेहनत करते रहें, पढ़ते रहें, आगे बढ़ते रहें, ज़िंदगी की राहों पर तरक्की करते चलें, उन्नति के रास्ते पर आगे बढ़ते रहें, खुश रहें, हंसते मुस्कुराते रहें एंड मोस्ट इंपॉर्टेंटली जुड़े रहें Magnet Brains के साथ। थैंक यू, जय हिंद।